कैसे हो बच्चा लोग? आज हम देखने वाले हैं कि रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में दोनों में क्या अंतर होता है। देखो, अंतर इसका मतलब कि क्या है, दोनों अपोजिट हैं, दोनों एक दूसरे से अलग अलग हैं। अगर अलग अलग हैं तो क्या क्या अलग अलग हो सकती है, क्वालिटीज देखते हैं क्या क्या अलग हो सकती है, रियल के क्या क्या बातें हो सकती हैं और इमेज जो वर्चुअल होती है उसके लिए क्या क्या बातें हो सकती है। सबसे पहले रियल की बात करते हैं। जो लाइट रे है actually meet to form a real image. इसका मतलब है कि अगर मैंने बोला कि जो एक लाइट गई और दूसरी लाइट गई, दोनों एक्चुअली मीट करते हैं हमारे सामने, मतलब एक्चुअल में टकराते हैं, तभी क्या बनता है, रियल इमेज। लेकिन light does not actually meet to form virtual image. Virtual image के लिए हमें नहीं पता कि टकराएगी या नहीं टकराएगी, हम कह सकते हैं सिर्फ, ठीक है, इसे वर्चुअल इमेज कहते हैं। The image is generally inverted. अगर रियल इमेज की बात करें तो जो हमारा इमेज बनने वाला है वो कैसा बनेगा, इन्वर्टेड। इन्वर्टेड मतलब उल्टा। लेकिन अगर हम वर्चुअल इमेज की बात करें तो वर्चुअल इमेज में इरेक्ट बनता है, इरेक्ट मीन्स सीधा बनना है। अगर रियल इमेज की अगली बात करते हैं, image can be obtain on the screen. तो अगर हमें रियल इमेज बनाना है तो जैसे कोई स्क्रीन है तो हम इस स्क्रीन पर यहाँ पे हम आराम से इमेज बना सकते हैं, लेकिन जो इमेज वर्चुअल इमेज में होता है उसको हम स्क्रीन पे नहीं बना सकते। अगला पॉइंट है, this image is in the front of mirror and behind the lens. मतलब जो मिरर के सामने भी इसकी इमेज बन सकती है और लेंस के बिहाइंड भी। लेकिन अगर वर्चुअल की बात करें तो this image is behind the mirror, mirror के तो बिहाइंड बनेगा, लेकिन फ्रंट किसके बनेगा, लेंस वाले केस में फ्रंट में बनेगा और मिरर वाले केस में बिहाइंड में बनेगा। अगला है वी कैन रीच इट. जो रियल इमेज है हम वहां तक पहुंच सकते हैं। मतलब आपने वो देखा, मूवी देखने जाते हो आप सिनेमा हॉल में, तो जो प्रोजेक्ट किया जाता है उस पर रियल इमेज में ही बनाया जाता है, वहां तक आप जा सकते हो। लेकिन अगर वर्चुअल इमेज की बात करें तो वहां तक हम नहीं जा सकते। तो ये था हमारा difference between real and virtual image. तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अगला पार्ट हम अगली वीडियो में देखने वाले हैं।